Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं हिंदी शिक्षण के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो हैं वो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए अपनी प्रैक्टिस को बरकरार रखते हुए आज हम कुछ नए प्रश्न करेंगे। क्वेश्चन वन है, पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता है। पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता है। ऑप्शन, शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति करने के लिए, समवाय हेतु, अभिव्यक्ति हेतु या भाषा के ज्ञान हेतु। तो पाठ्यक्रम का जो निर्माण है उसकी आवश्यकता शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु की जाती है। नेक्स्ट है, शिक्षण के समय बालक के स्वभाव, क्षमता व स्तर का ध्यान रखा जाता है। तो यह कौन से सिद्धांत में शिक्षण के समय बालक के स्वभाव, क्षमता व स्तर का ध्यान रखा जाता है? बाल केंद्रित का सिद्धांत, आवृत्ति का सिद्धांत, अनुकरण का सिद्धांत या अभ्यास का सिद्धांत। तो जो बाल केंद्रित शिक्षा है उस सिद्धांत के अंतर्गत हम बालक के स्वभाव, रुचि, क्षमता, स्तर सभी का ध्यान रखते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, बाल केंद्रिता का सिद्धांत। उसके बाद है, अध्यापक छात्र को विद्यालय के उद्देश्य के अनुसार रूप देता है, वह माध्यम है पाठ्यक्रम का, भाषा का, मूल्यांकन का या सहायक सामग्री का। तो जो टीचर है वह छात्र को विद्यालय के उद्देश्य के अनुसार रूप देता है, तो यह किसका माध्यम है? यह माध्यम है पाठ्यक्रम का। नेक्स्ट है, भाषा शिक्षण संबंधी समस्या नहीं है। जो प्रश्न जो है जिनकी लैंग्वेज हार्ड होगी उन्हें मैं आपको वहीं पर समझाती जाऊँगी, ठीक है। भाषा शिक्षण संबंधी समस्या नहीं है, नहीं शब्द पूछा है। योग्य शिक्षकों का होना, लेखन संबंधी त्रुटियों का निराकरण, भाषा प्रयोगशाला उपलब्ध होना या उपरोक्त में से कोई नहीं। पूछा है यहाँ क्वेश्चन, भाषा शिक्षण संबंधी समस्या नहीं है। तो जो समस्याएँ हैं उनको आप क्रॉस कर लें, तो उसके बाद आपको आपका सही आंसर मिल जाएगा। तो भाषा शिक्षण संबंधी समस्या जो है वह योग्य शिक्षकों का होना, यह कोई तो समस्या नहीं है। लेखन संबंधी त्रुटियों का निराकरण ही कर दिया तो यह कोई प्रॉब्लम नहीं रही। भाषा प्रयोगशाला उपलब्ध होना, यह तो उसकी सुविधा के लिए है, ना कि कोई समस्या। तो इन तीनों इन तीनों में से कोई नहीं होगा, इसीलिए आंसर होगा ऑप्शन डी।
संस्मरण में लेखक, यानी जो यादें होती हैं उनमें, ठीक है, साधारण अर्थ में हम देखें तो संस्मरण में लेखक अपने विषय में कुछ स्मृतियों का चित्रण करता है, किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व का विश्लेषण करता है, ऐतिहासिक घटनाओं का वर्णन करता है या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जब संस्मरण लिख रहा होता है एक लेखक तो वह अपने विषय में कुछ स्मृतियां, कुछ यादों का चित्रण करता है, ठीक है। तो यहाँ जो शब्द है इसका अर्थ साधारण अर्थ में लगाया जाएगा यादों से, ठीक है। क्वेश्चन सिक्स देखिए, भाषा शिक्षण में बालक की रुचि का ध्यान रखा जाता है। चयन के सिद्धांत में, क्रियाशीलता के सिद्धांत में, रुचि का सिद्धांत में या अभ्यास के सिद्धांत में। तो बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है हमें कि रुचि का ध्यान हम किसमें रखेंगे, रुचि के सिद्धांत में। पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत नहीं है, पाठ्यक्रम सिद्धांत का निर्माण सिद्धांत नहीं है, क्रियाशीलता का सिद्धांत, मूल्यांकन का सिद्धांत, लचीलेपन का लचीलेपन का सिद्धांत या उपयोगिता का सिद्धांत। तो पाठ्यक्रम, आज हम जो टॉपिक कर रहे हैं उसमें पाठ्यक्रम से संबंधित बहुत सारे प्रश्न आपके हैं और आपके एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आता है। पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत नहीं है, ठीक है, तो बिल्कुल मूल्यांकन का जो सिद्धांत है वो पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत नहीं है, क्योंकि मूल्यांकन क्या है, वह तो एक अंतिम प्रक्रिया है और इसका अर्थ होता है निर्णय करना। क्वेश्चन एट देखिए, कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य है। जिन बच्चों को क्वेश्चन इजी लगने लग जाएं, इसका मतलब यह है कि उन्हें जो पेडागोजी है वो बहुत अच्छे से समझ में आने लगी है, ठीक है। और क्योंकि हमने इतने सारे क्वेश्चन कर लिए हैं तो अब हम बहुत ही आसानी से इन प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं, हमें इतनी मुश्किल नहीं होती है। लेकिन जो बच्चों को क्वेश्चन जो है अभी भी समझ में नहीं आते हैं तो प्लीज़ ध्यान से इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए। मैं आपको रेगुलर करवाऊंगी जिससे कि आप एग्जाम के आने तक इन क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर पाओगे। और आप ही जानते हो आपके हर सब्जेक्ट में पंद्रह मार्क्स जो हैं वह आपके शिक्षण से आते हैं। कविता शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है शब्दार्थ बोध, भावानुभूति, मनोरंजन या गायन दक्षता। तो ये चारों ही आंसर जो हैं वो सही हैं कविता शिक्षण से संबंधित, लेकिन यहाँ पूछा है प्रमुख उद्देश्य, तो अब आप यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप खुद ही सोचिए कि भावानुभूति जो है वही तो कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य होता है, जिसके अंतर्गत भाव की अनुभूति करके बच्चा जो है वह मनोरंजन की प्राप्ति करता है, उसके साथ गायन करता है और फिर उसके अर्थ को समझता है। तो ठीक है, भावानुभूति जो है वो प्रमुख उद्देश्य होता है कविता शिक्षण का। टेप रिकॉर्डर कौन सा शैक्षिक उपकरण है? श्रव्य उपकरण, दृश्य श्रव्य, दृश्य या द्विआयामी उपकरण। तो टेप रिकॉर्डर जो हम सुनते हैं, जिसमें हम कुछ भी भाषा से संबंधित जो जानकारी है उसे रिकॉर्ड करते हैं और अपने समय के अनुसार उसे सुन सकते हैं। तो ये क्या है? एक श्रव्य उपकरण है। नेक्स्ट है, फैनल बोर्ड का उपयुक्त प्रयोग किया जाता है। फैनल बोर्ड, देखिए फैनल बोर्ड, बुलेटिन बोर्ड, तो इस तरीके से मैंने आपको सहायक सामग्री का वीडियो जो है वो बनाया था, वहाँ पर मैंने आपको दिखाया भी है कि किस तरीके के होते हैं, ठीक है। तो वहाँ आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं। पैनल बोर्ड का उपयुक्त प्रयोग किया जाता है लेखन कार्य में, चित्र प्रदर्शन में, कठपुतली प्रदर्शन में या फिल्म स्ट्रिप प्रदर्शन में। तो हम जानते हैं कि पैनल बोर्ड का उपयोग हम करते हैं किसी भी चित्र को प्रदर्शित करने के लिए। नेक्स्ट है, वार्षिक पाठ योजना की आवश्यकता नहीं है। शिक्षण विधि में, सहायक सामग्री में, सेवारत शिक्षकों हेतु या मूल्यांकन में। अब पूछा है यहाँ पर कि वार्षिक पाठ योजना की आवश्यकता नहीं है, तो यदि हमें यही पता होगा कि आवश्यकता किस किस में है तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखिए वार्षिक पाठ योजना की आवश्यकता जो है वो शिक्षण विधि के अंतर्गत सहायक सामग्री के लिए और मूल्यांकन में यहाँ इसकी जरूरत होती है, लेकिन सेवारत शिक्षकों के लिए यहाँ ये जो सी ऑप्शन है इसका तो कोई बनता ही नहीं है आंसर, तो यहाँ इसकी आवश्यकता नहीं है। ट्वेल्व है, भाषा शिक्षण संबंधी समस्या है। हिंदी शिक्षक को उचित महत्व न देना, उपचारात्मक शिक्षण, हिंदी के प्रति भावात्मक अभिव्यक्ति अभिवृत्ति, उचित शिक्षण पद्धति। तो इसकी जो समस्या है, प्रॉब्लम जो है भाषा शिक्षण की, वो क्या होगी? वो होगी हिंदी शिक्षक को उचित महत्व न देना, ये एक समस्या है। नेक्स्ट है, पाठ्यक्रम निर्माण का उद्देश्य है भाषा तत्वों का ज्ञान, सृजनात्मक क्षमता का विकास, विभिन्न विधाओं का ज्ञान या उपरोक्त सभी। पाठ्यक्रम निर्माण का उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है? क्या भाषा तत्वों का ज्ञान, यह पाठ्यक्रम निर्माण का उद्देश्य है। सृजनात्मक क्षमता का विकास, यह है। विभिन्न विधाओं का ज्ञान। तो देखिए इसका आंसर जो होगा उपरोक्त सभी होगा। तो विशेष तौर पर आपको क्वेश्चन जो है वो ध्यान से देखा करिए कि पाठ्यक्रम निर्माण का उद्देश्य यह पूछा है या मुख्य उद्देश्य पूछा है, ठीक है। तो क्योंकि यदि मुख्य उद्देश्य पूछा होता तो यहाँ पर आंसर जो है वो आपका सी होता, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सब पूछा है उद्देश्य, तो तीनों ही सही हैं।
बालक को भाषा शिक्षण के समय सक्रिय रहने की प्रेरणा देता है। क्रियाशीलता का सिद्धांत, निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, अनुकरण का सिद्धांत या बोलचाल का सिद्धांत। बालक को भाषा शिक्षण के समय सक्रिय रहने की प्रेरणा देता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? आंसर होगा क्रियाशीलता का सिद्धांत, क्योंकि क्रियाशीलता का सिद्धांत तो ही करने पर बल देता है, तो यहाँ पर बालक क्या रहेगा? सक्रिय रहेगा, एक्टिव रहेगा। नेक्स्ट है, किसी भी कार्य को सफलतापूर्वक करते हुए निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने का साधन है। योजना, सहायक सामग्री, पर्यवेक्षण या शिक्षण। ठीक है, तो किसी भी कार्य को यदि सफलतापूर्वक करते हुए निश्चित निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने का साधन है तो वो क्या होगा? वो होगा योजना, वो होगी प्लानिंग। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ही हम सफलतापूर्वक किसी भी लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। नेक्स्ट है, वर्ष भर के शिक्षण कार्य एवं अन्य करणीय कार्यों के आधार पर जो समय सारणी तैयार की जाती है, दैनिक पाठ योजना, मासिक पाठ योजना, वार्षिक पाठ योजना या इकाई योजना। तो क्वेश्चन में ही दिखाई दे रहा है, बात हो रही है वर्ष भर के शिक्षण कार्य की। ठीक है, तो वो क्या होगी? वार्षिक योजना। नेक्स्ट है, इकाई योजना को विभक्त करके बनाते हैं। इकाई योजना यानी यूनिट, जो यूनिट होती है उसकी बात कर रहे हैं कि इकाई योजना को विभक्त करके बनाते हैं दैनिक पाठ योजना, साप्ताहिक पाठ योजना, मासिक योजना या वार्षिक योजना। तो इकाई योजना को बांटकर बनाई जाएगी दैनिक पाठ योजना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए 18 है, सूक्ष्म शिक्षण में छात्रों के समूह में छात्र संख्या होती है। सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग, माइक्रो टीचिंग में छात्रों के समूह में छात्र संख्या होती है 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20 या इनमें से कोई नहीं। तो ये आप तो सभी लोग जानते हैं क्योंकि सभी ने माइक्रो टीचिंग बीएड के दौरान की है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है 5 से 10 छात्रों के समूह में सूक्ष्म शिक्षण होता है। नेक्स्ट है, संवाद पाठ के शिक्षण में विद्यार्थी के लिए सबसे अधिक प्रभावशाली उद्योतन सामग्री है। मौखिक उदाहरण, श्याम पट कार्य, मॉडल या टेप रिकॉर्डर। तो विद्यार्थी के लिए सबसे अधिक प्रभावशाली उद्योतन सामग्री, अब देखो एक नया वर्ड है उद्योतन सामग्री। ठीक है, तो उद्योतन सामग्री जो कि पाठ को करते वक्त, पाठ के शिक्षण के वक्त जो है वो काम में ली जाती है। तो यहाँ बात हो रही है संवाद की, तो संवाद के अंतर्गत टेप रिकॉर्डर जो है वो एक महत्वपूर्ण उद्योतन सामग्री होगी।
चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर नाटक शिक्षण की उपयुक्त विधि है। प्राथमिक स्तर यानी वन टू फाइव क्लास नाटक शिक्षण की उपयुक्त विधि कौन सी रहेगी? आदर्श नाट्य नाट्य प्रणाली, व्याख्या प्रणाली, कक्षा अभिनय प्रणाली या रंगमंच प्रणाली। अब देखिए व्याख्या प्रणाली जो है वो तो बड़ी कक्षाओं के लिए होती है, तो ये तो नहीं होगी। हम कर रहे हैं प्राथमिक स्तर पर, तो यहाँ पर सबसे बेस्ट रहेगी कक्षा अभिनय प्रणाली, क्योंकि यहाँ पर जो छोटे-छोटे बच्चे हैं वो अभिनय करके और वह नाटक प्रस्तुत करेंगे, ठीक है। रंगमंच प्रणाली जो है वह भी बड़े बच्चों के लिए होती है और आदर्श नाट्य प्रणाली के अंतर्गत केवल अध्यापक जो है वही प्ले कर कर दिखाते हैं, ठीक है। तो कक्षा अभिनय प्रणाली जो है वो बेस्ट मानी जाती है प्राथमिक स्तर पर नाटक शिक्षण के अंतर्गत। तो आज भी हमने ट्वेंटी क्वेश्चन किए हैं और मोस्टली क्वेश्चन जो है वो आपके पाठ्यक्रम से संबंधित थे। मिलते हैं इसी तरीके से और नई प्रैक्टिस के साथ। Thank you.